गर्भावस्था के आठ शुरुआती लक्षण। पीरियड्स मिस होना, ये सबसे आम संकेत है। अगर आपका पीरियड नियमित रूप से आता है और इस बार देरी हो रही है या बिल्कुल नहीं आया है तो आप गर्भवती हो सकती हैं। जी मिचलाना और उल्टी आना, जिसे मॉर्निंग सिकनेस भी कहते हैं, यह बहुत आम है और गर्भावस्था के शुरुआती कुछ हफ्तों में कभी भी हो सकता है। हल्का रक्तस्राव, कुछ महिलाओं को उनके पीरियड्स आने के समय हल्का रक्तस्राव या भूरे रंग का स्पॉटिंग हो सकता है। इसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कहते हैं, जो तब होता है जब निषेचित अंडाशय गर्भाशय की दीवार से जुड़ता है। थकान महसूस होना, गर्भावस्था के दौरान शरीर में कई हार्मोनल बदलाव होते हैं, जिससे आपको अत्यधिक थकान महसूस हो सकती है। स्तनों में बदलाव, आपके स्तन भारी, कोमल या दर्दयुक्त महसूस हो सकते हैं। निपल्स के आसपास का क्षेत्र भी गहरा हो सकता है। बार बार पेशाब आना, बढ़ते हुए गर्भाशय के कारण मूत्राशय पर दबाव पड़ने से आपको बार बार पेशाब जाने की आवश्यकता महसूस हो सकती है। खाने की आदतों में बदलाव, कुछ खाने की चीज़ों की तलब लगना या कुछ खाने की चीज़ों से दूर रहना गर्भावस्था के शुरुआती लक्षण हो सकते हैं। मिचली आना, आपको बिना किसी कारण के मिचली आ सकती है या खाने की कुछ विशेष गंधों से मिचली आ सकती है। ध्यान दें, ये लक्षण अन्य स्वास्थ्य स्थितियों के कारण भी हो सकते हैं। यदि आपको लगता है कि आप गर्भवती हो सकती हैं, तो गर्भावस्था परीक्षण करें या डॉक्टर से परामर्श लें। यदि आपको गर्भवती होने में सहायता की आवश्यकता है, तो हमारा निःशुल्क सेकेंड ओपिनियन फॉर्म भरकर हमें अपना चिकित्सा विवरण भेजें, ताकि हम आपकी मदद कर सकें। किसी भी अन्य प्रश्न के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें।